हेलो दोस्तों, Tayari Karlo चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे प्रेमचंद की प्रमुख कहानियाँ। यह प्रेमचंद्र की महत्वपूर्ण कहानियाँ हैं। जितनी भी यहाँ कहानियाँ हम देखेंगे वो सारी प्रेमचंद द्वारा लिखित कहानियाँ हैं। तो दोस्तों पूरी वीडियो के साथ बने रहिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन प्रेस कर लें और Tayari Karlo के साथ तैयारी करते रहें। प्रेमचंद की कहानियों का कालक्रमानुसार है, देखेंगे किस तरह से है। 1907 में है दुनिया का सबसे अनमोल रतन, ज़माना पत्रिका में 1907 में प्रकाशित हुई थी। फिर 1907 में आई थी रूठी रानी, ज़माना पत्रिका में अप्रैल अगस्त 1907 में प्रकाशित हुई। 1908 में आई सांसारिक प्रेम और देश प्रेम, ये ज़माना पत्रिका में अप्रैल 1908 में प्रकाशित हुई। 1908 में ही आई यही मेरी मातृभूमि है, सोजे वतन पत्रिका में जून 1908 में। हिंदी गुप्त धन उन्नीस सौ बासठ में आई। 1908 में शेख मखमूर सोजे वतन पत्रिका में जून 1908 में, गुप्त धन उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित हुई। 1908 में ही आई शोक का पुरस्कार सोजे वतन पत्रिका में मूल शीर्षक जिसका था सिला ए मातम, जून 1908 में प्रकाशित हुई। 1908 में सुलह मातम सोजे वतन पत्रिका में जून 1908 में आई। हिंदी शोक का पुरस्कार गुप्तधन उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित हुई। 1908 में आई दारा शिकोह का दरबार सितंबर 1908 को प्रकाशित हुई। फिर आई 1910 में दूध का दाम जो कि 1910 में प्रकाशित हुई। 1910 में ही आई शिकार ज़माना पत्रिका में जून 1910 में प्रकाशित हुई। फिर 1910 में आई पाप का अग्निकुंड ज़माना पत्रिका में जुलाई 1910 को प्रकाशित हुई। शाप शीर्षक से 1924 में प्रकाशित हुई। 1910 में आई बेगरज मोहसिन सितंबर 1910 में प्रकाशित हुई। फिर आई 1910 में नेकी अदीब पत्रिका में दिसंबर 1910 में प्रकाशित हुई। मूल शीर्षक बेगरज मोहसिन के नाम से भी प्रकाशित हुई। 1910 में बड़े घर की बेटी ज़माना पत्रिका में दिसंबर 1910 में प्रकाशित हुई। 1911 में विक्रमादित्य का तेगा ज़माना पत्रिका में जनवरी 1911 में प्रकाशित हुई। 1911 में आई करिश्माए इंतकाम ज़माना पत्रिका में फरवरी 1911 में प्रकाशित हुई। 1911 में ही आई राजा हरदौल ज़माना पत्रिका में अप्रैल 1911 में प्रकाशित हुई। 1911 में बड़ी बहन अदीब पत्रिका में जुलाई 1911 में प्रकाशित हुई।
1911 में आखिरी मंजिल ज़माना पत्रिका में अगस्त सितंबर 1911 में मूल शीर्षक मंजिल मकसूद था इसका। 1911 में ही आई खौफ रुसवाई अदीब पत्रिका में सितंबर 1911 में प्रकाशित हुई। 1911 में ही आई आह ए बेकस हिंदी में गरीब की हाय ज़माना अक्टूबर 1911 में प्रकाशित हुई। 1911 में गरीब की हाय ज़माना पत्रिका में अक्टूबर 1911 में प्रकाशित हुई। 1912 में आई आल्हा ज़माना पत्रिका में जनवरी 1912 में प्रकाशित हुई। 1912 में ही आई ममता ज़माना पत्रिका में फरवरी 1912 में प्रकाशित हुई। 1912 में आई नसीहतों का दफ्तर ज़माना पत्रिका में मई जून 1912 में प्रकाशित हुई, जिसका मूल शीर्षक था आलिम बेअमल। 1912 में ही आई कैफरे किरदार अदीब पत्रिका में जुलाई 1912 में प्रकाशित हुई। 1912 में ही आई मनावन ज़माना पत्रिका में जुलाई 1912 में प्रकाशित हुई। 1912 में ही आई राजहट ज़माना पत्रिका में सितंबर 1912 को प्रकाशित हुई। 1912 में ही आई धोखे की टट्टी अदीब पत्रिका में नवंबर 1912 में प्रकाशित हुई। 1913 में आई त्रिया चरित्र ज़माना पत्रिका में जनवरी 1913 में प्रकाशित हुई। 1913 में ही आई अमृत ज़माना पत्रिका में मार्च 1913 में प्रकाशित हुई। पत्रिका में शीर्षक था मौत और ज़िंदगी, लेकिन प्रेम पचीसी भाग दो में अमृत शीर्षक से संकलित हुई। 1913 में ही आई सगे लैला अदीब पत्रिका में अप्रैल 1913 में प्रकाशित हुई। 1913 में ही आई अमावस की रात ज़माना पत्रिका में अप्रैल 1913 में प्रकाशित हुई। हिंदी में अमावस्या की रात्रि के नाम से प्रकाशित हुई। 1913 में ही आई धर्म संकट ज़माना पत्रिका में मई 1913 में प्रकाशित हुई। उर्दू में निगाह नाज के नाम से प्रकाशित हुई। 1913 में मिलाप ज़माना पत्रिका में जून 1913 में प्रकाशित हुई। 1913 में ही आई अंधेर ज़माना पत्रिका में जुलाई 1913 में प्रकाशित हुई। गुप्त धन में संकलित है। 1913 में ही आई बांके शहर हमदर्द पत्रिका में 1913 में प्रकाशित हुई। 1913 में ही आई दारुए तल्ख हमदर्द पत्रिका में 17 जुलाई 1913 में प्रकाशित हुई। 1913 में ही आई सिर्फ एक आवाज़ ज़माना पत्रिका में अगस्त सितंबर 1913 में प्रकाशित हुई।
1913 में आई नमक का दरोगा हमदर्द पत्रिका में अक्टूबर 1913 में प्रकाशित हुई। 1913 में आई बांका जमींदार जमाना पत्रिका में अक्टूबर 1913 में। गुप्त धन हिंदी गुप्त धन उन्नीस सौ बासठ में। 1914 में आई अनाथ लड़की जमाना पत्रिका में जून 1914 को प्रकाशित हुई। 1914 में ही खूने सफ़ेद जमाना पत्रिका में जुलाई 1914 को प्रकाशित हुई। 1914 में ही शिकारी और राजकुमार जमाना पत्रिका में अगस्त 1914 को प्रकाशित हुई। 1914 में ही आई सौदाए खाम हमदर्द पत्रिका में अगस्त 1914 1914 को प्रकाशित हुई। 1914 में ही आई अपनी करनी जमाना पत्रिका में सितंबर अक्टूबर 1914 में प्रकाशित हुई, जिसका मूल शीर्षक शामते अमाल खाके परवाना में खाके परवाना शीर्षक से संकलित हुई है। 1914 में ही आई पछतावा जमाना पत्रिका में नवंबर 1914 में प्रकाशित हुई। 1915 में आई विस्मृति जमाना पत्रिका में जनवरी फरवरी 1915 में प्रकाशित हुई। 1915 में गैरत की कटार जमाना पत्रिका में जुलाई 1915 में प्रकाशित हुई। 1915 में ही आई कर्मों का फल खतीब पत्रिका में अगस्त 1915 में प्रकाशित हुई। 1915 में ही आई बेटी का धन जमाना पत्रिका में नवंबर 1915 में प्रकाशित हुई। 1915 में ही आई सौत सरस्वती पत्रिका में दिसंबर 1915 में प्रकाशित हुई। 1916 में आई दो भाई जमाना पत्रिका में जनवरी 1916 में प्रकाशित हुई। 1916 में ही आई शंखनाद प्रभात पत्रिका में फरवरी 1916 में प्रकाशित हुई। 1916 में ही आई नेकी की सज़ा सरस्वती पत्रिका में मार्च 1916 में प्रकाशित हुई। 1916 में ही आई पंच परमेश्वर जो कि जून 1916 में प्रकाशित हुई। 1916 में ही आई घमंड का पुतला जमाना पत्रिका में अगस्त 1916 में प्रकाशित हुई। मूल शीर्षक सरे पुरुगुरूर। 1916 में आई अपने फन का उस्ताद जमाना पत्रिका में सितंबर 1916 में प्रकाशित हुई। 1916 में ही आई जुगनू की चमक जमाना पत्रिका में अक्टूबर 1916 में प्रकाशित हुई। 1916 में ही आई धोखा जमाना पत्रिका में नवंबर 1916 में प्रकाशित हुई। 1916 में ही आई सज्जनता का दंड 1916 में प्रकाशित हुई। 1917 में आई दरवाज़ा अल नाजिर जनवरी 1917 में प्रकाशित हुई। 1917 में ही आई राजपूत की बेटी जमाना पत्रिका में जनवरी 1917 में प्रकाशित हुई। 1917 में ही ज्वालामुखी जमाना पत्रिका में मार्च 1917 में आई।
1917 में उपदेश ज़माना पत्रिका में मई 1917 में आई। 1917 में ही ईश्वरीय न्याय सरस्वती पत्रिका में जुलाई 1917 को प्रकाशित हुई। 1917 में दुर्गा का मंदिर सरस्वती पत्रिका में सितंबर 1917 को प्रकाशित हुई। 1917 में ही रानी सारंग ज़माना पत्रिका में अगस्त सितंबर 1910 में प्रकाशित हुई। हिंदी में 1917 में प्रकाशित हुई। 1917 में वियोग और मिलाप प्रताप सितंबर 1917 में प्रकाशित हुई। 1917 में ही कप्तान साहब ज़माना पत्रिका में दिसंबर 1917 में प्रकाशित हुई। 1918 में विजय ज़माना पत्रिका में अप्रैल अप्रैल 1918 में मूल शीर्षक फ़तह के नाम से प्रकाशित हुई। 1918 में शांति तहजीब निस्वा पत्रिका में मई 1918 में प्रकाशित हुई। 1918 में बलिदान सरस्वती पत्रिका में मई 1918 में प्रकाशित हुई। 1918 में सेवा मार्ग ज़माना पत्रिका में जून 1918 को आई। 1918 को ही जंजाल तहजीब निस्वा उर्दू मासिक पत्रिका अगस्त 1918 में प्रकाशित हुई। 1918 में वासना की कड़ियाँ कहकशां में सितंबर अक्टूबर 1918 को आई। 1918 में ही महातीर्थ कहकशां पत्रिका में नवंबर 1918 को प्रकाशित हुई। 1918 में ही वफा का खंजर ज़माना पत्रिका में नवंबर 1918 में आई। मूल शीर्षक खंजरे वफा के नाम से भी आई। 1919 को बैंक का दीवाला कहकशां पत्रिका में फरवरी 1919 को आई। 1919 में ही विमाता कहकशां जून 1919 को सौतेली माँ के नाम से भी यह प्रकाशित हुई। सौतेली माँ कहकशां पत्रिका में जून 1919 को प्रकाशित हुई। 1919 में ही अनिष्ठा शंका कहकशां पत्रिका में अगस्त 1919 को प्रकाशित हुई। 1919 में अनिष्ट शंका अगस्त 1919 को प्रकाशित हुई। 1919 में इज्जत का खून सुबह उम्मीद में सितंबर 1919 में प्रकाशित हुई। मूल शीर्षक खून हुर्मत। 1919 में खून हुर्मत सुबह उम्मीद पत्रिका में सितंबर 1919 को प्रकाशित हुई। 1919 में ही दफ्तरी कहकशां पत्रिका में अक्टूबर 1919 को प्रकाशित हुई। 1920 में इश्क नदामत कहकशां पत्रिका में उर्दू मासिक पत्रिका है जो जनवरी 1920 में प्रकाशित हुई। 1920 में ही आत्माराम ज़माना पत्रिका में जनवरी 1920 में प्रकाशित हुई। 1920 में ही बांसुरी कहकशां पत्रिका में जनवरी 1920 को प्रकाशित हुई।
1920 में आई पशु से मनुष्य प्रभा पत्रिका में फरवरी 1920 में आई। 1920 में आबे हयात सुबह उम्मीद मार्च 1920 में प्रकाशित हुई। 1920 में प्रतिज्ञा श्री शारदा में मार्च 1920 में प्रकाशित हुई। 1920 में ही मनुष्य का परम धर्म स्वदेशी पत्रिका में मार्च 1920 में प्रकाशित हुई। 1920 में ही पुत्र प्रेम सरस्वती पत्रिका में जून 1920 को प्रकाशित हुई। 1920 में ही बूढ़ी काकी कहकशा पत्रिका में जुलाई 1920 में आई। 1920 में ही बोध 1920 में प्रकाशित हुई। 1920 की एक और है मृत्यु के पीछे अगस्त 1920 में प्रकाशित हुई। 1920 में ही रूह सियाह सुबह उम्मीद में नवंबर 1920 में आई। यह कहानी प्रतिज्ञा हिंदी कहानी का मामूली परिवर्तन के साथ उर्दू अनुवाद है। 1920 में आई स्वांग दिसंबर 1920 में जामिया में 1935 में प्रकाशित हुई। 1920 में ब्रह्मा का स्वांग जमाना पत्रिका में दिसंबर 1920 में मूल शीर्षक नोक झोंक में भी आई। 1921 में रूह हयात प्रभा पत्रिका में जनवरी 1921 में विषम समस्या के नाम से आई। 1921 में विषम समस्या प्रभा जनवरी 1921 में आई। 1921 में विचित्र होली स्वदेश मार्च 1911 में प्रकाशित हुई। 1921 में प्रारब्ध जमाना पत्रिका में अप्रैल 1921 में प्रकाशित हुई। 1921 में ही आदर्श विरोध श्री शारदा में जुलाई 1921 में प्रकाशित हुई। 1921 में लाग डाट प्रभा पत्रिका में जुलाई 1921 में प्रकाशित हुई। 1921 में ही लाल फीता जमाना पत्रिका में जुलाई 1921 को आई। 1921 में ही विध्वंस आज पत्रिका में जुलाई 1921 में 1924 में विनोद माधुरी नवंबर 1924 में प्रकाशित हुई। 1921 में त्यागी का प्रेम मर्यादा नवंबर 1921 में प्रकाशित हुई। 1922 में सुहाग की साड़ी प्रभा पत्रिका में जनवरी 1922 में प्रकाशित हुई। 1922 में परीक्षा चांद पत्रिका में जनवरी 1922 में प्रकाशित हुई। 1922 में ही मूठ जमाना पत्रिका में जनवरी 1922 में प्रकाशित हुई। 1922 में ही वज्रपात माधुरी पत्रिका में मार्च 1922 में प्रकाशित हुई। 1922 में ही दुस्साहस जमाना पत्रिका में अप्रैल 1922 में और आज जून में 1922 में प्रकाशित हुई। 1922 में हार का जीत मर्यादा मई में 1922 में प्रकाशित हुई। 1922 में ही गुप्त धन श्री शारदा में अगस्त 1922 को प्रकाशित हुई।
1922 में ही जनता का अधिकार माधुरी पत्रिका में अगस्त 1922 में प्रकाशित हुई। 1922 में ही नाग पूजा तहजीब निस्वां अगस्त पत्रिका में 1922 में प्रकाशित हुई। 1922 में ही दुराशा हजारा दास्तान अक्टूबर 1922 में प्रकाशित हुई। 1922 में ही लोकमत का सम्मान जमाना पत्रिका में अगस्त अक्टूबर 1922 में आई। 1922 में ही चकमा प्रभा पत्रिका में नवंबर 1922 को आई। 1922 में ही पूर्व संस्कार माधुरी में दिसंबर 1922 में आई। 1923 में नैराश्य लीला चांद पत्रिका में अप्रैल 1923 में प्रकाशित हुई। 1930 में ही बोढ़म प्रभा पत्रिका में अप्रैल 1930 तेईस में आई। 1923 में वैर का अंत सरस्वती पत्रिका में अप्रैल 1923 में आई। 1930 तेईस में ही गृहदाह श्री शारदा में जून 1923 को प्रकाशित हुई। 1923 में शुद्धि माधुरी जून 1923 को प्रकाशित हुई। 1923 में ही आप बीती माधुरी पत्रिका में जुलाई 1923 में प्रकाशित हुई। 1923 में ही कौशल चांद्र पत्रिका में अगस्त 1923 में प्रकाशित हुई। 1923 में ही आभूषण माधुरी पत्रिका में अगस्त 1923 में आई। 1923 में प्रतिशोध जमाना पत्रिका में अक्टूबर 1923 में प्रकाशित हुई। 1923 में सत्याग्रह माधुरी पत्रिका में दिसंबर 1923 में प्रकाशित हुई। 1924 में सैलानी बंदर माधुरी पत्रिका में फरवरी 1924 में प्रकाशित हुई। 1924 में नबी का नीति निर्वाह सरस्वती पत्रिका में मार्च 1924 में प्रकाशित हुई। 1924 में मुक्ति मार्ग विशाल भारत अप्रैल 1924 में प्रकाशित हुई। 1924 में ही मुक्तिधन माधुरी पत्रिका में मई 1924 में प्रकाशित हुई। 1924 में ही सौभाग्य के कीड़े कोड़े प्रभा पत्रिका में जून 1924 में आई। 1924 में ही आभागन चांद्र पत्रिका में जून 1924 को प्रकाशित हुई। 1924 में ही नैराश्य चांद्र पत्रिका में जुलाई 1924 में प्रकाशित हुई। उनके जीवन काल में कुल नौ कहानी संग्रह प्रकाशित हुए। सप्तसरोज, नवनिधि, प्रेम पूर्णिमा, प्रेम पचीसी, प्रेम प्रतिमा, प्रेम द्वादशी, समर यात्रा, मानसरोवर भाग एक, मानसरोवर भाग दो और कफन। उनकी मृत्यु के बाद उनकी कहानियाँ मानसरोवर शीर्षक से आठ भागों में प्रकाशित हुई।
कहानी संग्रह प्रेमचंद के 21 कहानी संग्रह प्रकाशित हुए हैं, जिनमें 300 के लगभग कहानियाँ हैं। ये शोज़े वतन, सप्तसरोज, नमक का दरोगा, प्रेम पचीसी, प्रेम प्रसून, प्रेम द्वादशी, प्रेम प्रतिमा, प्रेम तिथि, पांच फूल, प्रेम चतुर्थी, प्रेम प्रतिज्ञा, सप्त सुमन, प्रेम पंचमी, प्रेरणा, समर यात्रा, पंच प्रसून, नवजीवन इत्यादि नामों से प्रकाशित हुए हैं। तो दोस्तों, अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें Tayari Karlo चैनल को। अगली वीडियो में हम ऐसे ही कुछ और महत्वपूर्ण सवाल लेकर आएंगे, महत्वपूर्ण तथ्य लेकर आएंगे। Thank you for watching this video.